अपना थूक वाला वीडियो सामने आने के बाद अब Jawed Habib खुद सामने आए हैं और उन्होंने बहुत बड़ी बात कह दी है। दरअसल Jawed Habib का मुजफ्फरनगर में एक इवेंट था। इस दौरान वहां एक सेमिनार भी रखा गया था। हबीब स्टेज पर एक महिला के बालों की कटिंग कर रहे थे, तभी उन्होंने पानी न मिलने पर महिला के सिर पर थूक दिया। ये देखकर वहां मौजूद लोगों ने तालियां बजा दी, लेकिन जैसे ही ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, हल्ला मच गया। हर तरफ हबीब की गिरफ्तारी की मांग की जाने लगी। जिस महिला के साथ ये घटना हुई, उसने भी आकर बयान दिया कि ये हबीब की बहुत घटिया हरकत थी। महिला ने आरोप लगाया कि हबीब ने उसके साथ अभद्रता की है। इसके बाद विवाद और बढ़ गया, लेकिन अब इस पूरे विवाद के बीच Jawed Habib खुद सामने आए हैं और देखिए उन्होंने क्या कहा है।
मेरे सेमिनार में हुए कुछ वर्ड को लेकर कुछ लोगों को कुछ ठेस पहुंची है। एक ही बात बोलना चाहूंगा, हमारे जो सेमिनार होते हैं ना, ये प्रोफेशनल सेमिनार है, मतलब जो लोग हमारे प्रोफेशन के अंदर काम करते हैं और ये हमारे लंबे शो होते हैं, और मतलब लंबे शो जब होते हैं तो हमें थोड़ा इसको ह्यूमरस बनाना पड़ता है। बट क्या बोलूं, एक ही बात बोलता हूं, दिल से बोलता हूं, अगर आपको सच्ची में ठेस पहुंचे, हर्ट हुए हैं, माफ करो ना, सॉरी, दिल से माफी मांगता हूं।
इस वीडियो के जरिए Jawed Habib ने अपने थूक कांड के लिए नहीं बल्कि अपने शब्दों के लिए माफी मांगी है। अब देखना होगा कि उनकी ये माफी उनके कितने काम आती है। फिलहाल इस पूरे मामले पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।